Hello friends, welcome back again in technical Gyan. First technical Gyan में आज बात करेंगे इलेक्ट्रिकल fuse किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, मींस प्रिंसिपल इलेक्ट्रिकल करंट पे काम करता है या वोल्टेज के बेस पे काम करता है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। एक्चुअली ये क्वेश्चन किसी ने हमें कमेंट में पूछा था, इसलिए मैंने इसका इस पर वीडियो बनाया है। इसको समझने की कोशिश करते हैं fuse के बारे में। फ्रेंड्स, होता क्या है, जो इलेक्ट्रिकल fuse है, मीन्स जो fuse है स्पेशली जो fuse का वर्क है इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम में, वो यही है कि जब भी कोई circuit में ओवरलोड हो गया या short circuit, सिर्फ ये दो प्रोटेक्शन है, इन्हीं के लिए fuse हमेशा इलेक्ट्रिकल circuit में यूज किए जाते हैं। अब बात करते हैं कि ये करंट के पैरामीटर पे वर्क करता है या वोल्टेज के। तो जब भी आपके घर में जैसे कोई भी ऐसा डिवाइस लगा हुआ है, उस डिवाइस में जब कभी short circuit होगा या ओवरलोडिंग होगी तो क्या होगा, एमसीबी ट्रिप हो जाएगी उस अगर कैपेसिटी का। सपोज हमने 10 एम्पियर की कोई एमसीबी लगाई घर में और 10 एम्पियर से ज़्यादा लोड गया, 11 एम्पियर चला गया, तो एमसीबी ट्रिप कर जाएगी। As is as it is same fuse का भी रोल है। सपोज हमने किसी circuit में डीसी circuit है, एसी circuit है, कहीं हमने fuse का यूज कर लिया, हमारे घर पे जो लोड है सिंगल फेस लोड, हमारे घर पे जो वोल्टेज है सिंगल फेस आ रहा है 230 वोल्ट, और जो घर का हमारा लोड है सपोज 10 एम्पियर का लोड है और fuse हमारा हमारा 11 या 12 एम्पियर का है, तो इसमें क्या है, वोल्टेज तो सेम रहेगा बट करंट जब वेरी करेगा, मीन्स 10 एम्पियर या 11 एम्पियर से ऊपर जाएगा तो fuse हमारा क्या करेगा, मेल्ट हो जाएगा। मेल्ट होने के बाद क्या होगा, circuit को ओपन कर देगा। मीन्स ये fuse का काम है कि ओवरलोड कंडीशन जब भी होगी और ओवरलोड के अलावा जब भी short circuit होगा तो भी करंट ज़्यादा फ्लो होगी circuit में, तो उस कंडीशन में क्या करता है, ये हमारी circuit को प्रोटेक्ट करता है। प्रोटेक्ट कैसे करता है कि दो नोड होते हैं इसमें, इनपुट और आउटपुट, उनके बीच में एक मेटल का वायर दिया जाता है इसमें, जो करंट कैरिंग कैपेसिटी उसकी बनाई जाती है उसकी रेटिंग कैपेसिटी के हिसाब से। सपोज हमने इसमें ले रखा पॉइंट फाइव एम्पियर से फाइव एम्पियर का। अब आपके हाउस होल्ड जो भी इशू, आपके हाउस होल्ड जो भी एसेट है उनकी जो रेटिंग है, मीन्स उन पर लोड चल रहा चार एम्पियर का, अगर ये पाँच एम्पियर का लोड चला जाएगा तो fuse हमारा क्या करेगा, उसको सेंस करेगा और वो बीच में क्या होगा, हीट की वजह से हमारा fuse मेल्ट हो जाएगा। मेल्ट होते ही क्या होगा, हमारा circuit आइसोलेट हो जाएगा। आइसोलेट होगा तो पावर आगे जागे जाएगी नहीं। तो इस तरह से क्या करता है, fuse हमारे circuit को प्रोटेक्ट करता है ओवरलोडिंग और short circuit की कंडीशन पे। और आपको होपफुली ये समझ में आ गया होगा कि जो fuse है वो ओनली एंड ओनली जो काम करता है वो करंट के बेसिस पे काम करता है। मीन जो fuse की आप रेटिंग देखेंगे वो हमेशा एम्पियर्स में ही होगी, कभी वोल्टेज में नहीं होगी। तो होपफुली आपको यह कौन ये कॉन्सेप्ट तो आपको क्लियर हो गया होगा कि जो हमारा इलेक्ट्रिकल fuse है पावर सिस्टम में वो करंट पे ही काम करता है, वोल्टेज।
मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।